नमस्कार दोस्तों सबसे बड़ा कोश्चन है कि शादी क्यों जरूरी है अक्सर देखा जाता है चाहें मैं लड़का हो या लड़की दोनों के दिमाग में अब यही दिमाग में गुंता रहता है एक कोश्चन बंगे रह गया है कि शादी क्यों जरूरी है तो आज मैं आपको इस वीडियो के दोलान बताऊंगी कि शादी आपके लिए क्यों जरूरी है अक्सर देखा जाता है कि लड़का और लड़की पहले जमाने में जड़ी ही शादी कर दिया करते थे जिस लिस्ते में बंग कर वह एक बंगते हैं तो उससे वह अपनी सिंदेगी को पूरा करते हैं लेकिन बही मेंटिनी दूसी तरफ कहती है कि यदि शादी करते हैं तो क्यों करते हैं उसके लिए क्यों जरूरी है क्या लड़के के लिए जरूरी है या लड़की के लिए वैसे देखा जाए तो लड़का और लड़की दौनों के लिए ही शादी का महत्वक अपनी अपनी जगा पर सही है क्योंकि लड़की भी शादी करने के लिए यानि कि उन चीजों को आभाव से तूर हो जाती है कि सादी में क्या होता है, कौन सी रस में होती है उन चीजों से दूर हो जाती है और वहीं अगर लड़कों की बात की जाए तो लड़कों की भी वहे चीजे तूर हो जाते है पूरिके शादी का महत लोग वही जानता है जिसकी शादी होती है और शादी होने के बाद वह अपने रिस्ते को और भी जादा बैटर बनाते हैं अक्सर देखा जाता है कि जब लड़की और लड़के की शादी होती है तो अपनी रिस्ते को नया पड़ाव दिते हैं महसुस करने के लिए भी शादी बहुत जरूरी होती है शादी होने का यानि कि पती पत्नी एक दूसरे के ही पूरक होते है यानि कि जैसे एक सिक्का होता है सिक्के के दोनों तरफ पहलू होते है और सभी दोनों पहलू के अलग-अलग महत होते है वैसे ही पती और पत्नी दोनों काम है अलग-अलग होता है देखा जाता है तो लड़किया कहती हैं कि शादी करने के बाद पहले यहाँ पर जी हजुरी करो जो घर पर की जाती है उसके बाद अपने सस्वाल मुझा के जी हजुरी करो पती का कहना मानो पती कहेंगे यह करो तो वही करो तो वहें आपकी मेंटेनिटी की वज़ा से ही होता है आपकी सोच के उपर है यदि आप खुद अपने रिस्ते को और भी जादा बेटर बनाती है या फिर समझने की कोशिश करती है तो इसमें हुकम चलाने वाली कोई बात नहीं है क्योंकि जब अपना घर होता है न तो उस घर में हमेशा प्यार होता है और उस प्यार में आप अपने आपी उस काम को करने के लिए तयार हो जाती हो दूसरों की देखवेक करना, संबान करना या फिर इज़त देना ये सभी चीजे आपके लिए ज़रूरी हो जाती है तो सादी का महत वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है चाहे मैं लड़का हो या लड़की लेकिन आज के कलियोग ने उनकी सोच बदल दी है लेकिन अपनी सोच को वही रखिए ताकि अपनी सोच को और भी नया पढ़ाग दे सके ताकि अपनी जिन्दकी को खुशाल बना सके और उस सादी के सोभाव को और आभाव को चान सके तो ये है शादी क्यों ज़रूरी है मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलेगे